कल ही हमने आपको एक खबर दिखाया था कि कैसे बीजेपी महिला मोर्चा की प्रदेश उपाध्यक्ष रमिता मिश्रा मीडिया के सामने रो रो कर न्याय की गुहार लगा रही थी। उनका कहना था कि चार साल पहले उनकी बेटी की हत्या उनके ससुराल वालों ने कर दी, लेकिन अब तक उनको न्याय नहीं मिला है। बाकायदा वो मुख्यमंत्री Nitish kumar, पूर्व उप मुख्यमंत्री और वर्तमान राज्यसभा सांसद सुशील मोदी से मिल चुके हैं और लगातार वो हर जगह दर दर भटक रहे हैं, लेकिन न्याय नहीं मिला। और रोते हुए उन्होंने कहा था कि अगर ये मेरा हश्र है तो आम महिला का क्या होता होगा। और आज हम आपको एक ऐसी आम महिला की कहानी बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं JantaJunction. बता दें कि आज बीजेपी के सहयोग कार्यक्रम में लखीसराय की एक महिला पहुंची थी और बाकायदा वो कह रही थी कि हमारी बेटी का बलात्कार एक महीना पहले हुआ, लेकिन अभी तक ना उसकी मेडिकल की जांच हुई है और न ही एफआईआर हुआ है। वो कह रही थी कि जब वो थाना जाते हैं तो उन्हें डांट कर भगा दिया जाता है। आपको बता दें कि महिला ने कहा कि वो अपने मायके में रहती हैं और वो अपने माता-पिता के जमीन की वारिस भी हैं और उस जमीन पर अपराधियों की नजर है और वो उसे सस्ते दामों में खरीदना चाहता है। और इस दौरान जब उनकी बेटी मोबाइल दुकान रिचार्ज कराने जा रही थी तो उन अपराधियों ने उठा लिया और उसका बलात्कार किया। वो मुख्यमंत्री Nitish kumar के राज जनता दरबार में पहुंची थी, लेकिन उनका आवेदन स्वीकार तो किया गया, लेकिन मिलने का मौका नहीं मिला। अब वो बीजेपी के सहयोग कार्यक्रम में पहुंची थी, जहां बाकायदा उन्होंने पीएचडी मंत्री रामप्रीत पासवान के पास अपना दुखड़ा सुनाया और न्याय की गुहार लगाई। आपको बता दें कि मंत्री ने बाकायदा एसपी को कॉल किया और इस मामले को संज्ञान में लेने को कहा, लेकिन महिला ने बताया कि चार बार वो एसपी कार्यालय जा चुकी हैं, कई बार थाने भी जा चुके हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही है। आप समझ सकते हैं, जब बीजेपी की महिला प्रदेश उपाध्यक्ष बिंदा मिश्रा का यह हश्र है तो एक आम महिला का क्या हो रहा होगा। Nitish kumar जो ये दावा करते हैं कि वो महिलाओं के लिए काफी कुछ कर रहे हैं, लेकिन सवाल ये उठता है जब उनकी जन-, जनता दरबार में एक महिला शिकायत लेकर पहुंचती है तो आवेदन तो स्वीकार किया जाता है, लेकिन उस महिला को मिलने नहीं दिया जाता है और अब ये महिला दर दर भटक रही है और न्याय की गुहार लगा रही है, तो क्या नीतीश सरकार इनको न्याय दिलवा पाएगी? आपको बता दें कि दो हज़ार बीस में मात्र नौ महीने में एक हजार से ज्यादा रेप केसेस दर्ज किए गए हैं। रोज चार या चार से ज्यादा रेप या गैंग रेप की शिकायतें मिल रही हैं, लेकिन पुलिस प्रशासन के बारे में ये खबरें आती रही हैं कि जब महिला इसकी शिकायत करती तो संज्ञान नहीं लेते हैं। जैसे इस महिला का कहना है कि वो थाने चार बार गई थी, लेकिन दरोगा साहब ने गाली गलौज कर भगा दिया और पुलिस इस बात को लेकर पल्ला झाड़ ले रही है कि ये जमीनी विवाद है। अब जमीनी विवाद में अगर कोई अपराधी किसी के रेप कर देता है तो क्या उस पर जांच नहीं होनी चाहिए? महिला ये कह रही है कि उनका रेप हुआ है, वो बाकायदा अपने जख्म को दिखा रही थी, तो क्या इस पर मेडिकल जांच होनी चाहिए या नहीं? अगर जमीनी विवाद से मामला और किसी महिला का बलात्कार हो जाए तो क्या प्रशासन पल्ला झाड़ लेगा कि जमीनी विवाद है इसलिए वो मेडिकल जांच नहीं करेगा, रेप करने वालों पर एफआईआर दर्ज नहीं करेगा? ये Nitish kumar पर, नीतीश सरकार के प्रशासन पर सवाल निशान खड़ा कर, कर रहा है।